Hi guys, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in this channel. तो आज की वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं? आज की वीडियो में हम करने वाले हैं class 5 की English literature की बुक से एक बहुत ही बहुत अच्छी पोएम जिसे मैं बोल सकती हूँ, वो है सर्कस Eleplant. ठीक है, तो ये बुक जो मैंने यूज़ की है यहाँ पर ये है new Malabar English course book, Oxford की है, ये जो स्कूल का एडिशन है ये ऑक्सफोर्ड स्कूल का, और the whole credit goes to the writer as well as the publisher. तो चलिए विदाउट डिले अब अपनी पोएम को शुरू करते हैं। Is it right और wrong to have animals perform in a circus? तो भाई आपको क्या लगता है कि सही है या गलत है जो एनिमल्स जो हैं सर्कस में परफॉर्म करते हैं, तो उनका परफॉर्म करना आपको कैसा लगता है? डिस्कस your views, अपने जो आपके विचार हैं, आपके जो व्यूज़ हैं अपने फ्रेंड्स के साथ उसको डिस्कस करना है। And then read this poem about an elephant in the circus. और फिर ये पोएम जो एक एलिफेंट के बारे में है जो कि सर्कस में काम करता है, उसके बारे में आपको ये पोएम पढ़ना है। देखो अगर आप नॉर्मली बात करो एक एज अ चाइल्ड, तो आपको अगर आप सर्कस जाते हो, एलिफेंट को उसके अंदर देखते हो परफॉर्म करते हो, तो then feel good, आपको बड़ा मज़ा आएगा, आप देखोगे, है ना, you will be very happy to see. But is the elephant happy? क्या हाथी खुश है you know for being the part of the circus? नहीं, नहीं खुश हो सकता, कोई भी नहीं खुश हो सकता। अगर मैं आपको ज़बरदस्ती आपसे कुछ ट्रिक्स कराऊं, आपको आपके घर से ले जाऊं और आपको ज़बरदस्ती कोई ट्रिक कराऊं, आप ज़बरदस्ती स्टेज पे परफॉर्म कर रहे हो, है ना, तो जो परफॉ-, आप जो आपको देख रहा है हो सकता है उसे अच्छा लगे आपका परफॉर्मेंस, पर क्या आप हैप्पी होंगे उस परफॉर्मेंस को करते हुए? नहीं ना। तो सेम एज हाथी के साथ ही है, जंगल उसका घर होता है, उसको अगर हम वहाँ से ले जाएं ज़बरदस्ती और फिर ज़बरदस्ती उसे परफॉर्म कराएं just to make you happy, तो वो चीज़ तो ऑब्वियसली गलत है। ठीक है, तो चलो अब आगे बात करते हैं कि तो पोएट जो है उसने उस हाथी का जिक्र किया है जो कि अभी एक सर्कस में काम करता है। तो बोल रहे हैं कि does the elephant remember in the grey light before dawn. तो पूछ रहे हैं कि क्या ये हाथी को याद होगा वो सुबह, जैसे वो सुबह मीन्स जैसे सुबह होती थी ग्रे लाइट में ये हाथी उठ जाते थे, तो वो रोशनी उसको याद है, हैं? मतलब जैसे हाथी होता है वगैरह या कोई भी जानवर होता है तो ऐसा अलार्म घड़ी लगा के तो नहीं उठते हैं ना, तो वो ग्रे लाइट में ही जल्दी से सुबह डॉन के टाइम पर ही उठ जाते थे। और डॉन क्या होता है? Early morning, the time of sunrise, जब जो सूरज निकलने का समय होता है। Old noises of the jungle, पुराने शोर जंगल के। इन मॉर्निंग्स लॉन्ग गॉन, क्योंकि मॉर्निंग्स जो जैसे वहाँ पे साउंड्स ऑफ एनिमल्स की जो आवाज़ें आती थी, है ना, या नॉइसेस का मतलब क्या है, जो एनिमल्स की सुबह सुबह जंगल में आवाज़ें आती थी, तो क्या उसको याद है इन मॉर्निंग्स लॉन्ग गॉन, क्योंकि इस तरह की मॉर्निंग्स उसने बहुत समय से देखी ही नहीं है, है ना। तो फिर से वापस पढ़ते हैं कि does the elephant remember in the grey light before dawn old noises of the jungle in morning longs gone. तो क्या एलिफेंट को याद है वो सुबह सुबह का सवेरा, जब सुबह सुबह बहुत ज़्यादा शोर होता था, जानवरों की पक्षियों की आवाज़ें होती थी, और इस तरह की मॉर्निंग्स तो बहुत पहले उसके जीवन में होती थी ऐसी, तो मतलब एक तरीके से अब नहीं होती है ना। Does the elephant remember the cry of hungry beast? तो क्या एलिफेंट को याद है जो मतलब जंगल के जो जानवर जब हंग्री होते हैं, तो हंग्री बीस्ट मतलब बीस्ट मीन्स जानवर, तो जो वो चिल्लाते थे भूख के कारण चिल्लाते थे ना, ऐसा तो नहीं है उनकी मम्मी किचन में खाना बनाती थी भाई, है ना, तो जब उनको भूख लगती थी, मान लो आवाज़ें निकालते थे, उस चीज़ की बात करी है। The tiger and the leopard the lion at his feast तो जो टाइगर होता था, चीता होता था या लेपर्ड होते थे या लायन होते थे अपने फीस्ट पर जैसे वो चिल्लाते थे कि एलिफेंट को ये सब चीज़ें क्राई या आवाज़ें, है ना? हंग्री बीस्ट की क्या उसे याद है? Do his mighty ear drums listen mighty means देखो, इसके जो ईयर्स होते हैं ना बहुत बड़े बड़े होते हैं तो यहाँ पर ये इसके लिए आ रहा है है ना? तो ये जो do his mighty ear drums listen करते हैं for the thunder of the feet of the buffalo and zebra in the dark and the dreadful heat तो क्या इसके जो ईयर ड्रम है वो लिसन करते हैं आप for the thunder of the feet for the thunder of the feet मतलब क्या होता है? थंडर मतलब होता है हमारा जैसे uh, जैसे हमारे लोग ये बता रहे हैं कि यहाँ पर बफलो और ज़ेबरा के जो पैर होते थे उनसे जो आवाज़ें निकलती थी अपने ग्रुप में झुंड में निकलते थे बहुत तेज़ आवाज़ें होती थी उसके लिए वर्ड आया है थंडर यहाँ पर है ना? In the dark and the dreadful heat में मतलब बहुत अंधेरे में या फिर बहुत ज़्यादा जब हॉट समर डेज़ होते थे तो उस समय जब वो चलते थे उनके जो पैरों की आवाज़ होती थी उसके लिए सब यूज़ किया गया है। Does his majesty remember does his majesty remember यहाँ पर हाथी को काफ़ी ज़्यादा एक रिस्पेक्ट दी गई है, ठीक है? तो क्या उसे याद है? Does he stir himself and dream क्या वो अपने आप को कभी जो है वो स्टर करता है अपने, है ना मूव करता है स्लाइटली थोड़ा सा लाइटली वाइल ही स्लीपिंग जब वो सोता है ड्रीम करता है of the long forgotten music किसके बारे में याद है उसे? पुराना जो संगीत सुनता था, संगीत मतलब वहाँ कोई कुमार शानू के गाने नहीं बजते थे, है ना? किस संगीत की बात करें? लहरों की आवाज़, नदी की आवाज़, झरने की आवाज़, पेड़ों के लहलाने की आवाज़, इस तरह की। Of the long forgotten stream ठीक है? तो यहाँ पर बता भी दिया हमको कि किसकी आवाज़ दी है यहाँ पर नेचुरली स्ट्रीम की आवाज़, उसको याद है क्या वो? भूल तो नहीं क्या ऐसा वाला म्यूज़िक ठीक है? तो बस यहाँ पर जो इन्होंने एक एक तरीके से ना आपको एक मामरिक वर्णन किया गया मतलब एक बहुत ज़्यादा आपको ऐसा टच करने की बात की गई है आपके हार्ट को कि भाई आप तो देख के इन्हें बहुत खुश हो रहे हो, पर उसका जो जीवन है वो तो बिल्कुल आपकी वजह से एकदम बदल जाता है। तो बस यही था छोटी सी पोएम, ठीक है? और अगर पोएम अच्छी लगे, समझ आए तो ज़रूर चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you and have a nice day.